Namaskar Doston, Nityasadhana में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कि हनुमान चालीसा का पाठ हमें कैसे करना चाहिए और किन-किन बातों का ध्यान देना चाहिए। वैसे तो हनुमान चालीसा का पाठ बहुत लोग करते हैं, पर उन्हें वैसा लाभ नहीं मिलता है जैसा कि उनको मिलना चाहिए। दोस्तों, हनुमान चालीसा का पाठ तुलसीदास जी ने लिखा था। हनुमान जी के ही कृपा से तुलसीदास को भगवान श्री राम के दर्शन हुए थे। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि हनुमान चालीसा का पाठ हमें कैसे करना चाहिए। हनुमान चालीसा का पाठ करने के लिए हमें ब्रह्म मुहूर्त में जगना चाहिए। नित्य क्रिया से निवृत्त होकर के स्नान करें, साफ वस्त्र धारण करें, सूर्य को जल अर्पित करें। दोस्तों, तुलसी माँ को जल अर्पित करें। तुलसी माँ को जल जड़ में अर्पित करना चाहिए। दोस्तों, इस बात का आप लोग ध्यान दें। फिर अपने घर के पूजा स्थान पर जा कर के श्री गणेश की पूजा करें, क्योंकि हमारे शास्त्रों के अनुसार किसी भी पूजा पाठ से पहले गणेश जी की पूजा करते हैं, इसलिए गणेश जी की पूजा करें। फिर पंच देवी देवताओं की पूजा करें। उसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। दोस्तों, हनुमान चालीसा पढ़ते समय लाल वस्त्र धारण करना चाहिए। अगर किसी कारण से लाल वस्त्र नहीं पहन सकते तो लाल रंग का रुमाल अपने सिर पर रख लें। वहाँ हनुमान जी की तस्वीर लगाएं। तस्वीर में हनुमान जी आशीर्वाद देने की मुद्रा में हों, वही तस्वीर आपको वहाँ लगानी चाहिए। और वहाँ गाय के घी का दीपक जलाएं। दीपक ऐसा जलाएं कि जब तक हनुमान चालीसा खत्म न हो जाए तब तक वो दीपक जलता रहे। हनुमान चालीसा पाठ के पहले अगर आप संकट मोचन हनुमान अष्टक का पाठ कर सकते हैं तो और भी लाभप्रद होगा, क्योंकि हनुमान जी को उनके शक्तियों का बोध कराना पड़ता है। उसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ करें। हनुमान जी की दिव्य कृपा प्राप्त करने के लिए सही ढंग से चालीसा का पाठ करना चाहिए। हनुमान चालीसा का पाठ हनुमान जी में के 108 नामों का वर्णन किया गया है। दोस्तों, भगवान शिव के ग्यारहवें अवतार हैं हनुमान जी, इसलिए उन्हें रुद्रा अवतार भी कहा जाता है। अगर महिलाएं हनुमान चालीसा का पाठ करती हैं तो एक बात का ध्यान दें कि हनुमान जी को प्रणाम करते वक्त सिर न झुकाएं, क्योंकि हनुमान जी हर स्त्री को माता का स्थान देते हैं। और दोस्तों, हनुमान चालीसा का पाठ करने के बाद आखिर में क्षमा मांगनी चाहिए कि हमें कोई भी हमसे त्रुटि हुई हो तो क्षमा करें और जय श्री राम बोलकर उठ सकते हैं। पूजा करने के बाद लास्ट में यानी अंत में आरती जरूर करना चाहिए, अपने घर में घुमाना चाहिए और आरती सबको दिखाना चाहिए, अपने पूरे परिवार को दिखाना चाहिए। अगर इसके साथ साथ दिन भर अपने मन ही मन सीताराम सीताराम कहें तो और भी लाभप्रद होगा। दोस्तों, हनुमान चालीसा पढ़ते समय आपको अपना मुख पूर्व दिशा में रखना चाहिए और जब हनुमान चालीसा का पाठ करें तो एक साफ लोटे में पानी रखें, हनुमान जी के तस्वीर के सामने रखना चाहिए। फिर हनुमान चालीसा करने के बाद उस जल को पूरे घर में छिड़कें और जो बचे उसे ग्रहण कर सकते हैं। उन्हें गुड़ बुद्धि या गुड़ बूंदी या लड्डू का भोग लगा सकते हैं। अगर हनुमान चालीसा का पाठ आप सच्चे मन और विश्वास के साथ और शुद्धता से इक्कीस दिन तक लगातार करते हैं तो आपको लाभ दिखने लगेगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।